सास लेने में तकलीफ की शिकायत के बाद वेटरन गोरियोग्राफर सरोज खान को मुंबई के एक हॉस्पिटल में अद्मिट कराया गया। सरोज खान को साटडे को बैंडरा इस्थिद गुरुनानक हॉस्पिटल में अद्मिट किया गया और उनकी कोविड नाइंटीन के लिए जाँच भी की गई लेकिन वो रिपोर्ट नेगिटिव आई। उनकी रिष्टदारों का कहना है that she is doing better now और जल्दी उनको discharge कर दिया जाएगा। सरोज खान ने एक दो तीन हमको आजकल है इंतिजार धक्तक करने लगा चोली के पीछे क्या है नीमुडा और डोलारे डोला जैसे सौंग्स कोरियोग्राफ किये हैं। उनकी लास्ट फिल्म करन जोहर की कलंग थी जिसमें उन्होंने माधुरी दिख्षित का सौंग तबा हो गये डारेक्ट किया था। We wish her a speedy recovery.